नमस्कार, आप देख रहे हैं Money9, आपके साथ मैं हूं संदीप ग्रोवर और Money9 के खास वीकली शो कंपनीनामा के दिवाली स्पेशल एडिशन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस शो में हम आपको कॉर्पोरेट्स और Startups के बारे में सोमवार से शुक्रवार की बड़ी खबरें बताते हैं और साथ ही विवादों से जुड़ी खबरों की भी पूरी जानकारी देते हैं हमारे खास सेगमेंट ऑन the radar के जरिए। तो कॉर्पोरेट के साथ शुरू करते हैं इस हफ्ते की बड़ी खबरों का सिलसिला। पहली खबर, सोमवार 6 नवंबर को Cello World की ओर से IPO के तहत जारी शेयरों की शेयर बाजार में लिस्टिंग हुई और लिस्टिंग दमदार रही। बीएसई पर Cello World का शेयर आठ सौ इकतीस रुपए और एनएसई पर आठ सौ उनतीस रुपए पर लिस्ट हुआ, यानी कि छह सौ अड़तालीस रुपए के इशू प्राइस के मुकाबले एनएसई पर करीब अट्ठाईस फीसदी के प्रीमियम पर लिस्टिंग हुई। दरअसल इस दमदार लिस्टिंग के पीछे वजह है IPO को मिला मजबूत रिस्पांस। यह IPO कुल बयालीस गुना के आसपास सब्सक्राइब हुआ था, जिसके जरिए कंपनी ने एक हज़ार नौ सौ करोड़ रुपए की रकम जुटाई है। हालांकि कारोबार के अंत में एनएसई पर यह शेयर आठ सौ उनतीस रुपए के ओपनिंग प्राइस से साढ़े चार फीसदी गिरकर पर छह सौ अड़तालीस रुपए के इशू प्राइस से करीब बाईस फीसदी के प्रीमियम के साथ सात सौ इक्यानवे रुपए नब्बे पैसे के स्तर पर बंद हुआ था। दूसरी खबर, Adani Group बीते हफ्ते कई खबरों के चलते फोकस में रहा। पहली खबर यह थी कि Adani Group एफएमसीजी कारोबार से जुड़ी कंपनी Adani विल्मर से बाहर हो सकता है। सोमवार को चर्चा ऐसी थी कि Adani Group की ओर से विल्मर के साथ जेवी कंपनी में अपनी पूरी करीब चौवालीस फीसदी हिस्सेदारी को बेचने के लिए कई मल्टीनेशनल कंपनियों के साथ बातचीत चल रही है। ये डील ढाई से तीन अरब डॉलर में हो सकती है और अगले एक महीने में इस डील का ऐलान होने की संभावना है। सोमवार छह नवंबर को Adani विल्मर का शेयर मजबूत बाजार में भी करीब पौने दो फीसदी गिरकर दिन के निचले स्तर के करीब बंद हुआ था। इसके अलावा खबर यह भी थी कि Adani हिंडनबर्ग केस में इंडिया के चीफ जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ ने बुधवार तक सभी पक्षों को अपना अंतिम जवाब जमा करने के लिए कहा है। एक पेटिशनर की ओर से वकील प्रशांत भूषण ने सवाल उठाया था कि यह मामला बार बार टल रहा है और इसकी सुनवाई में देरी हो रही है। हालांकि Adani एंटरप्राइजेस का शेयर 6 नवंबर को करीब पौने एक फीसदी की बढ़त लेकर बंद हुआ था। सात नवंबर को खबर आई कि मुंबई में स्थित एशिया की सबसे बड़ी झोपड़पट्टी धारावी के रीडेवलपमेंट के लिए Adani Group की ओर से करीब डेढ़ अरब डॉलर का निवेश किया जा सकता है। रिपोर्ट के मुताबिक इस प्रोजेक्ट को Adani Group के आंतरिक संसाधनों यानी इंटरनल एक्रूअल से फंड किया जाएगा। कंपनीनामा के पचासवें एपिसोड में हमने आपको बताया था कि धारावी के रीडेवलपमेंट प्रोजेक्ट के लिए Adani Group ने पाँच हज़ार उनहत्तर करोड़ रुपए की सबसे ऊंची बोली लगाई है। इस रीडेवलपमेंट प्रोजेक्ट के लिए स्पेशल पर्पस व्हीकल यानी एसपीवी का गठन किया गया है, जिसमें Adani Group की अस्सी फीसदी और महाराष्ट्र सरकार की बीस फीसदी हिस्सेदारी है। सात नवंबर को Adani एंटरप्राइजेस का शेयर करीब आधा फीसदी गिरकर दो हज़ार दो सौ पैंतीस रुपये पैंतालीस पैसे के स्तर पर बंद हुआ था। आठ नवंबर को भी दो खबरें आईं। एक मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिकी सरकार की agency International Development Finance Corporation Sri Lanka की राजधानी कोलंबो में Adani समूह की तरफ से डेवलप हो रहे पोर्ट टर्मिनल में करीब साढ़े पचपन करोड़ डॉलर का निवेश कर रही है। इस रिपोर्ट के मुताबिक श्रीलंका में चीन के प्रभाव को कम करने के लिए अमेरिकी सरकार ने यह कदम उठाया है। आठ नवंबर को Adani पोर्ट्स का शेयर करीब ढाई फीसदी चढ़कर आठ सौ सत्रह रुपये।
बीस पैसे के स्तर पर बंद हुआ। दूसरी खबर यह थी कि Adani समूह की कंपनी Adani ग्रीन श्रीलंका के पावर सेक्टर में 75 करोड़ डॉलर का निवेश करेगी। Adani ports and special economic zone के सीईओ करण Adani ने एक चैनल को इंटरव्यू में ये जानकारी दी है। इस निवेश से कंपनी श्रीलंका में एनर्जी इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूत करेगी और ग्रीन एनर्जी को बढ़ावा देगी। 8 नवंबर को जब ये खबर आई तो Adani ग्रीन का शेयर करीब डेढ़ फीसदी चढ़कर नौ सौ चौवालीस रुपये नब्बे पैसे के स्तर पर बंद हुआ था। तीसरी खबर, देश की सबसे मूल्यवान कंपनी Reliance Industries लिमिटेड यानी RIL को लेकर इस हफ्ते दो तीन खबरें आई। पहली ये कि RIL की रिटेल कारोबार से जुड़ी सब्सिडरी कंपनी रिलायंस रिटेल बढ़ती मांग को पूरा करने के लिए स्मार्ट बाजार स्टोर्स खोल रही है, पर ये स्टोर्स पचास हजार तक की जनसंख्या वाले शहरों में खोले जा रहे हैं। छह नवंबर को RIL का शेयर करीब एक फीसदी चढ़कर दो हजार तीन सौ उनचालीस रुपए के स्तर पर बंद हुआ था। सात नवंबर को खबर आई कि टेक्सटाइल कंपनी आलोक इंडस्ट्रीज अपनी पेरेंट कंपनी Reliance Industries को करीब तीन हजार तीन सौ करोड़ रुपए के प्रेफरेंस शेयर जारी करेगी। एक रुपए की फेस वैल्यू वाले ये non convertible redeemable preference share private placement के आधार पर जारी किए जाएंगे। सात नवंबर को RIL का शेयर करीब पौने एक फीसदी गिरकर बंद हुआ था। आठ नवंबर को खबर आई कि Reliance Industries ने बॉन्ड बिक्री कार्यक्रम के जरिए गुरुवार को दो दशमलव चार अरब डॉलर या करीब बीस हजार करोड़ रुपए की रकम जुटाई है। ये किसी गैर वित्तीय भारतीय कंपनी की तरफ से सबसे बड़ा बॉन्ड बिक्री कार्यक्रम है। एक रिपोर्ट के अनुसार कंपनी ने दस साल के बॉन्ड सात दशमलव सात नौ फीसदी कूपन रेट पर जारी किए हैं। आठ नवंबर को RIL का शेयर करीब आधा फीसदी की बढ़त के साथ दो हजार तीन सौ तैंतीस रुपये पचहत्तर पैसे के स्तर पर बंद हुआ था। चौथी खबर, वित्त वर्ष दो हज़ार चौबीस की दूसरी तिमाही में लगातार दूसरी बार मुनाफा दर्ज करने के बाद सोमवार छह नवंबर को फूड डिलीवरी प्लेटफॉर्म Zomato ने Zomato के एक दशमलव तीन आठ करोड़ शेयरों की ब्लॉक डील हुई। ब्लॉक डील में हाथ बदलने वाले शेयरों की संख्या कंपनी की शून्य दशमलव एक छह फीसदी हिस्से के बराबर है। इस ब्लॉक डील के बाद छह नवंबर को Zomato का शेयर करीब छह फीसदी की बढ़त के साथ एक सौ तेईस रुपये पैंतालीस पैसे के स्तर पर बंद हुआ और दिन के दौरान शेयर ने एक सौ तेईस रुपये नब्बे पैसे के बावन हफ्ते की ऊंचाई को भी छुआ था, क्योंकि अच्छे नतीजों के बाद ब्रोकिंग हाउस सीएलएसए ने Zomato शेयर की रेटिंग आउट परफॉर्म से बढ़ाकर खरीदे कर दी और शेयर के लक्ष्य को बढ़ाकर एक सौ अड़सठ रुपये कर दिया। पांचवी खबर, सोमवार छह नवंबर को ही Bajaj Hindusthan Sugar के शेयरों में भी एक दशमलव नौ करोड़ शेयरों की बड़ी ब्लॉक डील हुई। ब्लॉक डील ने में हाथ बदलने वाले शेयरों की संख्या कंपनी के दो हफ्ते के औसत ट्रेडिंग वॉल्यूम से करीब चार गुना ज्यादा थी। वैसे भी आठवें दिन लगातार तेजी रहने के चलते ब्लॉक डील होने के बाद इस शेयर का सेंटीमेंट और मजबूत हो गया। Bajaj Hindusthan Sugar के शेयर सोमवार को करीब साढ़े उन्नीस फीसदी के उछाल के साथ बावन हफ्ते के उच्चतम स्तर चौंतीस रुपये पचानवे पैसे तक उछल गए थे। एक साल में शेयर दो सौ फीसदी से ज्यादा का उछाल दर्ज कर चुका है और कारोबार के अंत में यह शेयर करीब सोलह फीसदी की तेजी के साथ चौंतीस रुपए के स्तर पर बंद हुआ था। छठी खबर, फुटवेयर रिटेलिंग और मैन्युफैक्चरिंग के कारोबार से जुड़ी देश की दिग्गज कंपनियों में से एक Bata India ने ऑथेंटिक ब्रांड्स ग्रुप के साथ लाइसेंसिंग और मैन्युफैक्चरिंग डील साइन की है। ये डील ऑथेंटिक ब्रांड्स ग्रुप के लाइफस्टाइल ब्रांड नाइन वेस्ट को भारत में लॉन्च करने और बेचने के लिए की गई है। इसके तहत बाटा भारत में अपने रिटेल आउटलेट्स के जरिए इन ब्रांड्स की मैन्युफैक्चरिंग, मार्केटिंग और डिस्ट्रीब्यूशन करेगी। सात नवंबर को Bata India का शेयर करीब डेढ़ फीसदी गिरकर एक हजार पाँच सौ अड़तीस रुपए के स्तर पर बंद हुआ था। सातवीं खबर, Mamaearth नाम के ब्यूटी प्रोडक्ट्स का उत्पादन करने वाली कंपनी होनाजा कंज्यूमर के IPO की मंगलवार सात नवंबर को शेयर बाजार में लिस्टिंग हुई और लिस्टिंग फीकी रही। एनएसई पर इस कंपनी के शेयर तीन सौ तीस रुपए पर और बीएसई पर तीन सौ चौबीस रुपए पर खुले, यानी कि तीन सौ चौबीस रुपए के इशू प्राइस के मुकाबले एनएसई पर शेयर महज दो फीसदी के प्रीमियम के साथ लिस्ट हुआ। आपको बता दें कि इस कंपनी के IPO को कुछ खास अच्छा रिस्पांस नहीं मिला था। यह IPO कुल साढ़े सात गुना के आसपास ही भरा था, जिसके जरिए कंपनी ने करीब साढ़े दस हजार करोड़ रुपए के वैल्यूएशन पर एक हजार सात सौ एक करोड़ रुपए की रकम जुटाई है। सात नवंबर को कारोबार की समाप्ति पर Mamaearth का शेयर तीन सौ चौबीस रुपए के इशू प्राइस से करीब चार फीसदी और तीन सौ तीस रुपए के ओपनिंग प्राइस से करीब सवा दो फीसदी ऊपर बंद हुआ था। आठवीं खबर, एफएमसीजी दिग्गज Dabur India अपने पास मौजूद करीब सात हजार करोड़ रुपए के कैश रिजर्व के साथ ऑनलाइन स्पेस में नए कारोबार खरीदने की तैयारी कर रही है। कंपनी के सीईओ मोहित मल्होत्रा ने एक न्यूज एजेंसी को बताया कि कंपनी को ई कॉमर्स चैनल्स और डी टू सी यानी डायरेक्ट टू कंज्यूमर बिजनेस में खरीदारी के कई अवसर दिख रहे हैं। आठ नवंबर को जब यह खबर आई तो Dabur India का शेयर करीब आधा फीसदी की बढ़त के साथ पाँच सौ अड़तीस रुपये बीस पैसे के स्तर पर बंद हुआ था। नौवीं खबर, देश की दिग्गज फार्मा कंपनियों में से एक Cipla के बोर्ड ने जेनरिक्स बिजनेस से जुड़ी इकाई को अपनी सब्सिडरी कंपनी में ट्रांसफर करने को मंजूरी दे दी है। साढ़े तीन सौ करोड़ रुपए की रकम में यह कारोबार Cipla pharma and life sciences limited यानी सीपीएलएस नाम की कंपनी में ट्रांसफर किया जाएगा। आपको बता दें कि वित्त वर्ष दो हज़ार तेईस के अंत तक जेनरिक्स बिजनेस का Cipla के टर्नओवर में करीब दस फीसदी और नेटवर्थ में करीब एक फीसदी का योगदान था। ये डील इकतीस दिसंबर दो हज़ार तेईस तक पूरा होने की उम्मीद है। आठ नवंबर को जब ये खबर आई तो Cipla का शेयर करीब दो फीसदी चढ़कर एक हजार दो सौ चालीस रुपए के स्तर पर बंद हुआ था। दसवीं खबर, शुक्रवार दस नवंबर को ESAF SFB यानी ESAF Small Finance Bank के IPO में जारी शेयरों की शेयर बाजार में लिस्टिंग हुई और लिस्टिंग अच्छी देखने को मिली। एनएसई पर इस कंपनी का शेयर इकहत्तर रुपए के भाव पर खुला, यानी कि साठ रुपए के इशू प्राइस के मुकाबले एनएसई पर शेयर अठारह दशमलव तीन फीसदी के प्रीमियम के साथ लिस्ट हुआ। आपको बता दें कि इस कंपनी के IPO को दमदार रिस्पांस मिला था। यह IPO कुल सतहत्तर गुना सब्सक्राइब हुआ था, जिसके जरिए कंपनी ने कुल चार सौ तिरसठ करोड़ रुपए की रकम जुटाई है। दस नवंबर को कारोबार की समाप्ति पर ESAF Small Finance Bank का शेयर साठ रुपए के इशू प्राइस से अच्छे खासे प्रीमियम पर, पर सत्तर रुपए के ओपनिंग प्राइस के करीब जाकर बंद हुआ था। ग्यारहवीं खबर, अहमदाबाद की pharma company Eris Lifesciences ने Biocon बायोलॉजिक्स के नेफ्रो और डर्मा यूनिट्स को खरीदने की घोषणा की है। दोनों कंपनियों के बीच तीन सौ छियासठ करोड़ रुपए की रकम में यह सौदा तय हुआ है, जिसे पूरा करने के लिए कंपनी आंशिक तौर पर कर्ज की मदद भी लेगी। इस डील के तहत बीस से ज्यादा ब्रांड के लिए करार किया गया है, जिनका वित्त वर्ष दो हज़ार तेईस की आय में नब्बे करोड़ रुपए का योगदान था और औसतन सालाना आय में करीब सौ करोड़ रुपए के आसपास का योगदान रहता है। इस डील से एरिस लाइफ की नेफ्रोलॉजी सेगमेंट में एंट्री होगी। वहीं Biocon बायोलॉजिक्स को की थेरेपी एरियाज, डायबिटीज, ऑन्कोलॉजी और इम्यूनोलॉजी पर फोकस करने में मदद मिलेगी। नौ नवंबर को जब ये खबर आई तो Eris Lifesciences का शेयर करीब सवा एक फीसदी चढ़कर नौ सौ आठ रुपये के स्तर पर और Biocon का शेयर मामूली बढ़त लेकर बंद हुआ था।
तो ये थी बीते कारोबारी हफ्ते की कॉर्पोरेट जगत से जुड़ी बड़ी सुर्खियां। लेकिन अब रुख करते हैं कॉर्पोरेट जगत की ऐसी खबरों का जिनमें कोई ना कोई विवाद जुड़ा हुआ है ऑन द रडार के जरिए, और आपको ले चलते हैं पहली खबर की ओर। देश की सबसे बड़ी स्टील उत्पादक कंपनी Tata Steel ने यूके के बाद अब अपनी डच यानी नीदरलैंड्स की इकाई के लिए वहां की सरकार से वित्तीय सहायता की मांग की है। वित्तीय सहायता की मदद से कंपनी अपनी नीदरलैंड्स की इकाई के डीकार्बनाइजेशन की योजना को पूरा करने की मंशा रख रही है। 15 सितंबर को Tata Steel और यूके की सरकार ने पोर्ट टैलबट स्टील प्लांट की डीकार्बनाइजेशन योजना को पूरा करने के लिए 1.3 अरब पाउंड के जॉइंट इन्वेस्टमेंट प्लान पर सहमति जताई थी। खबर आने के बाद 6 नवंबर को Tata Steel का शेयर करीब दो फीसदी की मजबूती के साथ एक सौ बीस रुपए के स्तर पर बंद हुआ था। दूसरी खबर, Jet Airways के फाउंडर नरेश गोयल को बॉम्बे हाईकोर्ट ने तगड़ा झटका दिया है। दरअसल बॉम्बे हाईकोर्ट ने नरेश गोयल की याचिका को खारिज कर दिया है। आपको बता दें कि 17 सितंबर को प्रवर्तन निदेशालय यानी ईडी ने गोयल को गिरफ्तार कर लिया था और ईडी ने इसी कदम को गोयल ने बॉम्बे हाईकोर्ट में चुनौती दी थी। नरेश गोयल ने कहा था कि उनकी गिरफ्तारी गैर कानूनी है, इसलिए विशेष अदालत के फैसले को हाईकोर्ट पलट दे, लेकिन हाईकोर्ट ने नरेश गोयल की याचिका को खारिज कर दिया था। नरेश गोयल को केनरा बैंक से मिले करीब 538 करोड़ रुपए के लोन की मनी लॉन्ड्रिंग मामले में गिरफ्तार किया गया था। 7 नवंबर को Jet Airways का शेयर करीब दो फीसदी गिरकर चौवन रुपये पैंसठ पैसे के स्तर पर बंद हुआ था। तीसरी खबर, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज यानी बीएसई को दी गई जानकारी के मुताबिक संकट के दौर से गुजर रही जेपी ग्रुप की फ्लैगशिप कंपनी JP Associates ने चार हजार दो सौ अट्ठावन करोड़ रुपए के लोन भुगतान की रकम पर डिफॉल्ट कर दिया है। इस रकम में प्रिंसिपल और इंटरेस्ट दोनों की रकम शामिल है। कंपनी की ओर से साझा किए गए आंकड़ों के मुताबिक 31 अक्टूबर को इस कंपनी ने एक हजार सात सौ तैंतीस करोड़ रुपए के प्रिंसिपल और 2525 करोड़ रुपए के ब्याज भुगतान पर डिफॉल्ट किया है। डिफॉल्ट की गई इस राशि में कई बैंकों के लोन शामिल हैं, जो कि वर्किंग कैपिटल, टर्म लोन और एफसीसीबी यानी फॉरेन करेंसी कन्वर्टिबल बॉन्ड्स के रूप में लिए गए हैं। इस कंपनी पर ब्याज समेत कुल उनतीस हज़ार दो सौ बहत्तर करोड़ रुपए की देनदारी है, जो कि कंपनी को दो हज़ार सैंतीस तक चुकानी है। 6 नवंबर को शेयर दस फीसदी के निचले सर्किट पर बंद हुआ था, पर 7 नवंबर को शेयर में रिकवरी देखने को मिली और शेयर करीब आठ फीसदी की बढ़त लेकर बंद हुआ था। चौथी खबर, कर संकट में फंसी वाडिया ग्रुप की एयरलाइन कंपनी Go First के कर्जदार इस कंपनी की इंसॉल्वेंसी प्रक्रिया के तहत कर्ज समाधान की अवधि को तीन महीने के लिए बढ़ा चुके हैं। इंसॉल्वेंसी प्रक्रिया के लिए कंपनी को पहले मिली मोहलत सोमवार 6 नवंबर को खत्म हो गई थी, लेकिन कर्जदारों ने इसे तीन महीने बढ़ाने का फैसला किया है। यही नहीं, कोई बोली लगाने वाली कंपनी ना मिलने की स्थिति के चलते लेंडर्स दोबारा कंपनी के मौजूदा प्रमोटर्स यानी वाडिया ग्रुप से ये जानने के लिए बातचीत कर सकते हैं कि उनके पास इस कंपनी को चलाने के लिए कोई प्लान है या नहीं। ये खबर आने के बाद 7 नवंबर को करीब तैंतीस फीसदी हिस्से वाली promoter group company Bombay Burma का शेयर करीब तीन फीसदी की मजबूती के साथ एक हज़ार चार सौ चौवन रुपये पचास पैसे के स्तर पर बंद हुआ था।
पांचवी खबर, दुनिया भर में विमानों को इंजन सप्लाई करने वाली कंपनी प्रैट एंड विटनी यानी पीएनडब्ल्यू के इंजनों में खराबी की वजह से दुनिया भर में उड़ानों का संचालन प्रभावित हो रहा है और इसका असर भारत की सबसे बड़ी एयरलाइन कंपनी IndiGo पर भी पड़ सकता है। IndiGo के करीब 35 विमानों को उड़ने से रोका जा सकता है। मार्च तिमाही यानी वित्त वर्ष 2024 की चौथी तिमाही के दौरान IndiGo के 35 विमानों के ग्राउंडेड होने की संभावना जताई जा रही है। ऐसा हुआ तो Go First के बंद होने की वजह से पहले से जूझ रहे भारतीय एविएशन सेक्टर को और जूझना पड़ सकता है। 8 नवंबर को जब ये खबर आई तो IndiGo का शेयर करीब आधा फीसदी गिरकर पर दिन के निचले स्तर से एक फीसदी से ज्यादा की रिकवरी के साथ दो हज़ार पाँच सौ पचहत्तर रुपये के स्तर पर बंद हुआ था। छठी खबर, देश की तीसरी सबसे बड़ी टेलीकॉम कंपनी Vodafone Idea को बॉम्बे हाईकोर्ट ने बड़ी राहत दी है। कोर्ट ने आयकर विभाग को निर्देश दिया है कि वो Vodafone Idea को 1128 करोड़ रुपए का टैक्स वापस करे। Vodafone Idea ने साल 2016-17 के लिए टैक्स भुगतान किया था। कोर्ट ने आयकर विभाग को फटकार लगाते हुए कहा कि विभाग ने जो असेसमेंट ऑर्डर दिया था वो समय सीमा के भीतर के लिए था और इसीलिए उसे बनाए नहीं रखा जा सकता है। 9 नवंबर को जब ये खबर आई तो Vodafone Idea का शेयर दिन के दौरान करीब दो फीसदी चढ़कर तेरह रुपये पचानवे पैसे के स्तर पर बंद हुआ था। सातवीं खबर, मेटल माइनिंग और नेचुरल रिसोर्सेज के कारोबार से जुड़ी कंपनी Vedanta की parent firm Vedanta resources limited यानी वीआरएल अपनी ढाई अरब डॉलर की रकम जुटाने की योजना को अंतिम रूप दे रही है। दरअसल कंपनी की कर्ज भुगतान की डेडलाइन पास आ रही है, इसीलिए कंपनी प्रेफरेंस शेयर जारी करने, नया कर्ज लेने से लेकर भारत में लिस्टेड कंपनी Vedanta में अपनी तिरसठ दशमलव सात एक फीसदी हिस्सेदारी में से कुछ हिस्सा बेचने की भी योजना बना रही है। जनवरी 2024 में वीआरएल के करीब एक अरब डॉलर के बॉन्ड भुगतान के लिए आएंगे। इसके बाद अगस्त में पचानवे दशमलव एक करोड़ डॉलर, मार्च 2025 में एक दशमलव दो अरब डॉलर और अप्रैल 2026 में 60 करोड़ डॉलर के बॉन्ड्स का भुगतान होना है। वीआरएल ने जनवरी 2024 की पेमेंट डेडलाइन को बढ़ाकर दिसंबर 2027 तक करने की मांग की थी, पर बॉन्ड होल्डर्स इसके लिए तैयार नहीं हैं और काफ़ी कड़ी शर्तें रखी हैं उन्होंने। बॉन्ड होल्डर्स ने जनवरी 2024 की रकम का पचहत्तर फीसदी और मार्च 2025 में मैच्योर हो रहे कर्ज की पच्चीस फीसदी रकम भुगतान करने की मांग की है। 9 नवंबर को Vedanta का शेयर करीब एक फीसदी गिरकर दो सौ पैंतीस रुपये के लेवल के नीचे बंद हुआ था। आठवीं खबर, Religare Enterprises के इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स यानी स्वतंत्र निदेशकों ने Dabur India की प्रमोटर फैमिली बर्मन परिवार की तरफ से किए गए इस कंपनी के अधिग्रहण को बड़ा फ्रॉड बताया है और इस बारे में रिजर्व बैंक, सेबी, इरडा तथा अन्य रेगुलेटर्स को लिखा है। इस कंपनी के बोर्ड में कुल छह सदस्यों में से पांच इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स हैं और इनका मानना है कि बर्मन परिवार नियामक दायित्वों का उल्लंघन कर रहा है, जिससे कंपनी को नुकसान हो सकता है। आपको बता दें कि बर्मन परिवार ने सितंबर में Religare Enterprises के अधिग्रहण के लिए ओपन ऑफर दिया था। 9 नवंबर को Religare Enterprises का शेयर करीब ढाई फीसदी गिरकर दो सौ बीस रुपये पाँच पैसे के स्तर पर और Dabur India का शेयर करीब एक फीसदी गिरकर बंद हुआ था। 10 नवंबर को इस मामले ने नया मोड़ ले लिया। दरअसल खबर ये थी कि बर्मन परिवार ने मार्केट रेगुलेटर सेबी से रेलिगेयर की चेयरपर्सन रश्मि सलूजा की ओर से बेचे गए शेयरों की जांच की मांग की है। बम्मर परिवार ने आरोप लगाया है कि परिवार के कुछ प्रतिनिधियों से बैठक के बाद रश्मि सलूजा ने अपनी निजी हिस्सेदारी में से कुछ शेयर बेच दिए थे। इस बैठक में परिवार के प्रतिनिधियों ने कंपनी का कंट्रोल हासिल करने के लिए ओपन ऑफर लाने की मंशा जाहिर की थी। 10 नवंबर को Religare Enterprises का शेयर करीब आधा फीसदी की बढ़त के साथ बंद हुआ था। नौवीं खबर, Future Retail के लेंडर्स ने इस कंपनी के रेजोल्यूशन प्रोफेशनल यानी आरपी विजय कुमार अय्यर से एनसीएलटी में अर्जी दाखिल ना करने को लेकर स्पष्टीकरण मांगा है। अगर लेंडर्स आरपी के जवाब से संतुष्ट नहीं होते हैं तो वो उसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करने पर भी विचार कर सकते हैं। करीब दो हफ्ते पहले बिना मंजूरी किए बिना मंजूरी लिए आरपी की ओर से Future Retail की इन्वेंट्री को बेचने पर लगाने के फैसले से लेंडर्स ने आरपी को कानूनी नोटिस जारी किया था। Future Retail के लेंडर्स इस बात को लेकर चिंतित हैं कि डेलॉय के समर्थन वाले आरपी ने अभी तक इस कंपनी को लिक्विडेट करने के लिए बैंक्रप्सी कोर्ट यानी एनसीएलटी को अर्जी दाखिल नहीं की है, जबकि इस कंपनी के कर्ज समाधान के लिए मिली एकमात्र बोली को खारिज किए हुए लेंडर्स को पाँच हफ्ते का समय हो चुका है। नौ नवंबर को Future Retail का शेयर बिना बदलाव के तीन रुपये पाँच पैसे के स्तर पर बंद हुआ था। चलिए, तो ये थी कॉर्पोरेट जगत से जुड़ी इस हफ्ते की तमाम बड़ी खबरें। आइए बात करते हैं स्टार्टअप स्पेस की स्टार्टअप अपडेट में और पहली खबर का रुख कर लेते हैं। परेशानी के दौर से गुजर रही एडटेक कंपनी Byju's को लेकर इस हफ्ते तीन खबरें आई। पहली खबर यह थी कि लगभग डेढ़ साल की देरी के बाद बीते शनिवार को आखिरकार कंपनी ने अपने एफ वाई ट्वेंटी टू, जी हाँ, वित्त वर्ष 2022 के नतीजे घोषित कर दिए हैं, पर वो भी स्टैंड लोन यानी जिसमें Aakash educational services, white hat junior और अन्य अधिग्रहण शामिल नहीं है। वित्त वर्ष 2022 में कंपनी के कोर कारोबार की आय दो दशमलव तीन गुना बढ़कर तीन हज़ार पाँच सौ उनहत्तर करोड़ रुपए रही, जो कि पिछले साल यानी वित्त वर्ष 2021 में एक हज़ार पाँच सौ बावन करोड़ रुपए थी। साथ ही कंपनी का अबिडा लॉस यानी कामकाजी घाटा दो हज़ार चार सौ छह करोड़ रुपए से घटकर दो हज़ार दो सौ तिरपन करोड़ रुपए रहा है। हालांकि कंपनी के मार्जिन माइनस वन फिफ्टी फाइव परसेंट से सुधरकर माइनस सिक्सटी थ्री परसेंट पर रहे हैं। दूसरी खबर यह थी कि कंपनी अपना अमेरिका का kids digital reading platform Epic बेच सकती है। एक रिपोर्ट के मुताबिक इसके लिए कंपनी जॉफर से बातचीत कर रही है। माना जा रहा है कि यह सौदा करीब 40 करोड़ डॉलर की रकम में हो सकता है। 9 नवंबर को खबर आई कि Byju's को अमेरिका की एक अदालत से झटका लगा है। Byju's ने अमेरिकी कर्जदारों की तरफ से स्पेशल पर्पस व्हीकल यानी एसपीवी में नियुक्त किए गए एक स्वतंत्र निदेशक के फैसले को कोर्ट में चुनौती दी थी, लेकिन अमेरिकी कोर्ट का कहना है कि कर्जदारों के फैसले में कुछ भी गलत नहीं है। कर्जदारों ने Byju's को एक दशमलव दो अरब डॉलर का कर्ज दिया हुआ है। दूसरी खबर, ई कॉमर्स स्टार्टअप Udaan की साल 2025 में IPO लाने की योजना है और इस योजना से पहले कंपनी अपनी लागत में कटौती करेगी। कंपनी छोटे कारोबारियों को माल खरीदने में मदद करती है और इससे उसका मुकाबला रिलायंस और फ्लिपकार्ट जैसे दिग्गजों से है। कंपनी लागत में कटौती के साथ ही कंज्यूमर ब्रांड्स के साथ नई पार्टनरशिप भी करेगी। यही नहीं, कंपनी के सीईओ वैभव गुप्ता ने कहा है कि अगले 18 महीने में कंपनी ने ऑपरेटिंग प्रॉफिटेबिलिटी हासिल करने यानी कामकाजी मुनाफे में आने का लक्ष्य तय किया है। तीसरी खबर, नकदी की दिक्कत से जूझ रहे क्विक कॉमर्स प्लेटफॉर्म Dunzo ने वित्त वर्ष 2023 के नतीजे घोषित किए हैं, जो कि काफी निराशाजनक रहे हैं। वित्त वर्ष 2023 में कंपनी का घाटा 3.8 गुना बढ़ गया है। वित्त वर्ष 2022 में चार सौ चौंसठ करोड़ रुपए की तुलना में कंपनी का वित्त वर्ष 2023 का घाटा बढ़कर 1801 करोड़ रुपए रहा है। इस दौरान अबिडा मार्जिन यानी कामकाजी मार्जिन माइनस सिक्स सेवन सेवन परसेंट रहा, जो कि वित्त वर्ष 2022 में माइनस सिक्स फोर्टी थ्री परसेंट था। इसका मतलब ये हुआ कि एक रुपये की आय हासिल करने के लिए कंपनी ने नौ रुपये नौ पैसे का खर्च किया है, क्योंकि वित्त वर्ष 2023 में कंपनी की आय चौवन करोड़ रुपए से बढ़कर 226 करोड़ रुपए रही है। वहीं दूसरी ओर कंपनी के ऑडिटर डेलॉय ने कंपनी का कामकाज जारी रहने को लेकर चिंताएं जाहिर की हैं। डेलॉय के मुताबिक कारोबार जारी रखने के लिए अतिरिक्त पूंजी और ऑपरेशंस में सुधार बेहद अहम है। चौथी खबर, फूड डिलीवरी दिग्गज प्लेटफॉर्म Swiggy अगले साल यानी 2024 में बड़ा IPO लाने की तैयारी कर रही है। एक मीडिया रिपोर्ट के अनुसार कंपनी इस IPO को लेकर एडवाइस देने के लिए सात इन्वेस्टमेंट बैंकर्स का चुनाव कर सकती है। इसमें कोटक महिंद्रा कैपिटल, सिटी और जेपी मॉर्गन शामिल हो सकते हैं। जनवरी में कंपनी ने अपने बीते फंडिंग राउंड में 70 करोड़ डॉलर की रकम जुटाई थी और तब कंपनी का वैल्यूएशन 10.7 अरब डॉलर था। पांचवी खबर, एक्सेल की ओर से समर्थन वाला सॉफ्टवेयर एज अ सर्विस यानी सास स्टार्टअप ओ स्लैश इस महीने के अंत तक अपना कामकाज बंद कर देगा। इस स्टार्टअप कंपनी की स्थापना साल 2020 में अंकित पंसारी और सोहेब खान की ओर से की गई थी, जिसने तुरंत प्रभाव से नए रजिस्ट्रेशंस एक्सेप्ट करना बंद कर दिया है। वहीं मौजूदा यूजर्स के लिए कंपनी एक ओपन सोर्स एक्सटेंशन रिलीज कर रही है, जहां यूजर्स अपने मौजूदा सभी शॉर्टकट्स को डाउनलोड और एक्सपोर्ट कर पाएंगे। कारोबार बंद होने से ये स्टार्टअप कंपनी अपने निवेशकों को उनकी रकम वापस लौटा पाएगी। छठी खबर, फिनटेक फर्म InCred इस साल यानी 2023 की दूसरी यूनिकॉर्न स्टार्टअप कंपनी बन गई है। InCred फाइनेंशियल सर्विसेज की होल्डिंग कंपनी InCred होल्डिंग्स ने ताज़ा फंडिंग राउंड में 500 करोड़ रुपए की पूंजी हासिल की है, जिसके बाद इस स्टार्टअप कंपनी का वैल्यूएशन बढ़कर एक अरब डॉलर के पार चला गया है। किसी भी स्टार्टअप कंपनी का वैल्यूएशन एक अरब डॉलर या उससे ज्यादा होने पर उसे यूनिकॉर्न का दर्जा हासिल होता है। इससे पहले अगस्त में quick commerce platform Zepto unicorn का दर्जा हासिल करने वाली इस साल की पहली स्टार्टअप कंपनी बनी थी, जिसके बारे में हमने आपको कंपनीनामा के एपिसोड नंबर नवासी में बताया भी था। तो ये था कॉर्पोरेट और स्टार्टअप जगत से जुड़ा बीते हफ्ते का पूरा अपडेट। उम्मीद है आपको कंपनीनामा का इस हफ्ते का एपिसोड अच्छा लगा होगा और इससे आपको कॉर्पोरेट्स के साथ साथ स्टार्टअप जगत का पूरे हफ्ते का अपडेट मिल गया होगा। आपको हमारा इस हफ्ते का शो कैसा लगा, अपना फीडबैक, अपनी राय हमारे साथ जरूर शेयर करें। तो अगले शनिवार की शाम को इसी समय आपसे फिर मुलाकात होगी नई खबरों के साथ। तब तक आप देखते रहिए Money9 और पर्सनल फाइनेंस, पॉलिसी और शेयर बाजार से जुड़ी तमाम अहम खबरों को जानने के लिए Money9 के सुपर ऐप को तुरंत डाउनलोड कर लीजिए। मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार, शुभ रात्रि और आप सभी को दिवाली की ढेरों शुभकामनाएं।